एलो एवर्वन गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब आप आप सब बढ़िया होंगे मैं भी ठीक हूँ और बगवान की धया है आप मैं भी ठीक हूँ आप सब भी मस्त ही होंगे बगवान आपके गर में सब खुशी बनाए रखे तो फ्रेंट्स चलिए आज का जो ब्लॉग है करते हैं स्टार्ट तो मैं बस आज जो है मंडे है तो मंडे को मैं क्या कर रही हूँ आज डेली मैं जो पूजा है तुलसी मां की बो मैं करती हूँ और यहां पे मैंने बस जल जड़ा दिया है मां को और बस इनके जो चार जो परिकरम होती है बो मैं ले लेती हूँ और उसक काउ को खाना वगरा जो उसका चूरा वगरा उसको जो डालना हो तब डाल के आई हूँ और बगी सारा फिनिश हो गए सिर्फ अब खाना रह गया तो चपाती बनानी है सबजी वेजिटेबल जो बनानी थी वो बना दी है आज बिंडी बनी है गर में तो बस आज का काम दिखाऊंगी तो ये मैं वीडियो साथ साथ मैं ही आडिट कर लेती हूँ तो बस मुझे आज मैंने जो है मंडे था तो बालों को भी दोया था तो इसलिए मैंने जो डुपटा है सिर्के ओपर बांद ली है क्योंकि टॉबल की साथ मुझे बहुत साथ ज़्यादा गर्मी लगती है इसलिए मैं डुपटा कॉटन का डुपटा है इसलिए ले ले लेती हूँ यहां पर मेरे जो रादा करीशन जी है वो है मैं यहां पर स्तापित किये हैं और बाकी तुलसी मा को मैंने आज भोग जो है टॉफी का लगाया था क्योंकि मेरे पास कुछ था नहीं तो आज करते हैं फ्रेंट्स ब्लॉग स्टार्ट तो चलिए तो यहां पर आज मैं आगे खाना वगारा भी खत्म हुआ यस्ट हमारा तो बस मुझे काम करना था क्योंकि कुछ भी कर लो टाइम दिन में मिलता नहीं है मुझे पर आज मैंने सोच लिया था कि मुझे आज काम करन इसलिए गियुए को साफ कर लेती हूं पर टाइम नहीं मिलता था तो वस यहां पर आज मैं लग पड़ी हूं कियोंकि गियुए मैं जो कंकड वगएरा होते हैं वो निकालना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है नई तो जो आटे के बीच में जो आते हैं नगार तो उससे ह अच्छी तरह से कुछ साफ साई जो है अच्छी तरह से कर लूगी और उसके बाद मैं जो है थोड़ी सी छेड़ खानी तो यह देखिए यहां पर हो रही है यहां की साफ साई तो यहां पर देखिए यह है अभी दुपएर का टाइम है तो मैं बस दुपएर को कुछ नहीं की हूँ आज तो आज मैंने सोचा था कि मुझे यही काम करना है गिभू जो है पूरी तना से जो है साफ हो जाएं और आप देखी रहे हैं बस मुझे थोड़ी सी बैठे बैठे कर घर कर रही हूं कभी थोड़ा साखड़े होके तो कभी पाओं के पंजे के बल बैठके सफाइ कर रही हूं तो कभी मैं सब्सक्राइल लेकिन चोटी जो जो तो उसको निकालना बहुत जादा जरूरी होता है क्योंकि अगर बो चली जाती है तो बहुत ही बहुत ही महंगी पड़ जाती है उसका तर परोफन बहुत है तो इसलिए हमें निकालना पड़ता है तौर हम थे जो जियं को घइन यही मशीनितफ ही jsए 21 शैक्रतत बहुत है है और इसलिए मुझे बस यही आज साफ करनी पड़ी तो ऐसे तो हमारे यहां पर इसको कानक भी कहते हैं फ्रेंट्स तो यहां पर देखिए बस मैं साफ कर दी हूं सारी तो थोड़ी सी वची है मैं ट्लंबी नहीं की हूं कि मुझे पता है कि अपूरा का पूरा कंटिन्यू करें और दौध नहीं कणि दो दो मिंट भी आप उपनी किमती दें तो मेरे लिए काफी है तो चलिए फ्रेंट्स अभी देखिए मेरा का माज फिनिश होने ही वाला है दो मिननट के अंदर तो यहां पे यह वाला जो है यह फिनिश करके उसके बाद यहां पे देखिये बस फिनिश हो गया है और यह बचा पुचा है ना जो कच्ड़ वगेरा जो तरह भी है इसको मैं चान के चान कर रख लूँगी तो यहां पे दिखे लाइट भी आगी है और इसको मैं थोड़ा चान कर रख दूँगी और इसका शायद दलिय वगएरा काम आएगा दलिय बनाएगे इसका तो बस यह गिमू मैंने रख दी है बिल्कुल बारिक वाली है बाकी मैंने क्लीन कर दी थी यह थोड़ी सी बची इसको भी मैं छान कर रख लूँगी तो छटाई करने में थोड़ी सी धूल मिटी है वो हमें चड़ जाती है तो इसलिए मैं थोड़ा मूँ बांदा हुआ था पहले यह देखिए अभी बहुत ही जादा दूबूल है इसके अंदर तो बस क्या करना है करना पड़ता है सब कुछ तो देखिए अभी काम हो गया है फिनिश तो उसके बाद मैं कर लूँगी अभी क्या अभी कर लूँगी एक साइड के उपर तो इसको देख लेंगे हम बाद में तो यहां पर अभी लाइट आगी ही और मेरी जो सासमाजी है वो मेरी ली ना चिप्स लेके आया थे और मैंने सोचा कि मैं जिस्ट काम खतम कर लेती पहले उसके बाद में चिप्स खाऊंगी तो फ्रेंस कैसे लगी वीडियो कमेंट में जरूर बताईएगा तो आज के लिए मेरी यही वीडियो है तो कैसे लगी जरूर जरूर बताईएगा और प्लीज प्लीज अपना मेरी वीडियो को जादा से जादा शेयर किजेगा क्य कि जिन्हों ने आभी तक मेरे को ज़्यादा सब्सक्राइब और स्पोर्ड किया है उनका मैं बहुत बहुत ठेंक्स करती हूं और आगे भी मेरे को ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखे स्पोर्ड करते रहें तो यह देखिए आभी बोरा मैंने जो है बरके रख दिये था तो च